हमास, हिजबुल्लाह और हुती ये कोई संगठन नहीं बल्कि इजराइल के लिए ये लोग कहर हैं और इजराइल इन लोगों से ही कांपता है। इजराइल के सैनिकों को हर घंटे मारा जा रहा है। नमस्कार, मेरा नाम NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं national dastak। आप सभी लोगों को पता है कि फिलिस्तीन अब हमेशा हमेशा के लिए आजाद होने वाला है, क्योंकि netanyahu की सारी हेकड़ी दादागिरी निकल गई है। अब netanyahu चिल्ला रहा है, चीख रहा है, कह रहा है कि दो महीने के लिए युद्ध को रोक दिया जाए, यानी सीज फायर पर बातचीत कर ली जाए, क्योंकि netanyahu को पता है कि जिस तरीके से हमास के लड़ाके, हुती के विद्रोही और हिजबुल्लाह के लड़ाके मार रहे हैं इजराइल के सैनिकों को, उससे यही लगता है बहुत जल्द ही इजराइल का खात्मा हो जाएगा, इजराइल का नामो निशान मिट जाएगा। और इसीलिए netanyahu युद्ध विराम की बात कर रहा है, क्योंकि जो हूती के विद्रोही हैं वे लोग खुल के कह रहे हैं तुम जल में आओ तो तुमको हम गिरा गिरा कर मारेंगे, पानी में तुमको हम डुबा डुबा करके मारेंगे, और अगर तुम सड़क पर आते हो, जमीन पर आते हो लड़ने के लिए, हमास छोड़ने वाला नहीं है। इजराइल के सैनिकों को खबर तो यहां तक है, सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस वो दिन याद कीजिए जब युद्ध की शुरुआत हुई थी। इजराइल ने एक लाख से ज्यादा अपने सैनिकों को गजा में उतारा था लड़ाई लड़ने के लिए, लेकिन हुआ क्या, पच्चीस हजार से भी कम अब इजराइल के सैनिक गजा में बचे हुए हैं। यानी कुछ सैनिकों को हमास ने मौत के घाट उतार दिया है और अब जो इजराइल के सैनिक हैं उन लोगों को पकड़ पकड़ करके हमास के लड़ाके बंधक बना रहे हैं। netanyahu के खिलाफ इजराइल में आंदोलन हो रहा है और वहां की जनता कह रही है, जो सैनिक हैं उनके परिवार वाले कह रहे हैं कि मेरे पति को, मेरे बेटे को, मेरे चाचा को, मेरे मामा को, मेरे ताऊ को, मेरे फूफा को, मेरे मौसा को छुड़ा करके लेकर के आओ। और netanyahu हाथ पर पटक रहा है और netanyahu की एक भी नहीं चल रही है। netanyahu की दाल अब नहीं गल रही है, क्योंकि बंधक बनाया जा रहा है इजराइल के सैनिकों को, उन्हें लाइन में खड़ा करके मारा जा रहा है। तो आप सोचिए कितने ज्यादा बुरे हालात अब इजराइल के हो रहे हैं और नेतन्याहू घबराया हुआ है और इसीलिए अब वो बात कर रहा है सीज फायर की। देखिए, न्यूज़ 18 इंडिया लिखता है, लेबनान से यमन तक जंग में की फैली आग और नेतन्याहू परमाणु चेतावनी दे रहा है। अरे नेतन्याहू, तुम्हारा कुछ भी नहीं हो सकता। इजराइल की सेना पर टूट पड़ा हिजबुल्लाह, क्या कर लोगे बताओ नेतन्याहू? तुम लोगों ने ही कहा था 48 घंटे के भीतर ही हमास का खात्मा कर दिया जाएगा। हुआ क्या? 110 दिन से ज्यादा का वक्त गुजर गया, क्या हमास का खात्मा हो पाएगा? मैं पूछ रहा हूं, मेरा सवाल दो टूक है नेतन्याहू आपसे, आप जवाब दीजिए। और अगर आप हमें मेल के जरिए नहीं बता सकते हैं तो कब कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं आपने जो वादा किया था उस वादे का क्या हुआ। आप बहुत बड़े-बड़े दावे कर रहे थे, उन दावों का क्या हुआ? जवाब है आपके पास? अगर कोई जवाब है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। न्यूज़ 18 इंडिया लिख रहा है, हिजबुल्लाह ने उड़ाई नेतन्याहू की नींद। मैंने तो पहले ही कह दिया कि हिजबुल्लाह सिर्फ संगठन नहीं बल्कि नेतन्याहू के लिए कहर है और नेतन्याहू की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। नेतन्याहू की, आ, के लिए जो आज की रात है, ये रात कयामत की रात है। नेतन्याहू थर्रा रहा है, डरा हुआ है, सहमा हुआ है, बंकर बदल रहा है, लेकिन नेतन्याहू अब बचने वाले नहीं हो, क्योंकि तुम 25,000 से ज्यादा बेगुनाहों के हत्यारे हो, मास्टरमाइंड हो, और पूरी दुनिया अब तुमको छोड़ने वाली नहीं है। और इसीलिए दुनिया के तकरीबन 150 देश ऐसे हैं जो फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं, फिलिस्तीन के साथ कंधे से कंधा मिला करके युद्ध कर रहे हैं। ईरान हो, यमन हो, तमाम ऐसे देश हैं, रूस हो, ये लोग खुल के कह रहे हैं नेतन्याहू अगर दोबारा से गलती की तो तुम किसी भी कीमत पर बचने नहीं पाओगे। और तमाम जो खबरें सामने आ रही हैं, नेतन्याहू अब ना घर का रहा है ना घाट का रहा है। देखिए, न्यूज़ 18 इंडिया लिखता है, हूथी लड़ाकों ने अमेरिका का युद्धपोत समंदर में डुबा दिया है, यानी समंदर में भी अब इजराइल नहीं बच रहा है। और इसके साथ ही साथ तमाम खबरें ऐसी सामने आ रही हैं और उन खबरों की अगर हम माने तो नेतन्याहू की गद्दी जाने वाली है, क्योंकि युद्ध अब रुकने वाला है। देखिए, दैनिक भास्कर लिखता है, हमास के हमले में 24 इजरायली सैनिकों की मौत। नेतन्याहू ने कहा, ये जंग का सबसे बुरा दिन है। नेतन्याहू, आप जाइए national dastak के वीडियोस को देखिए। 7 अक्टूबर 2023 को जो मैंने वीडियो बनाया था, मैंने बताया था, उसमें आगाह किया था कि बहुत बुरे दिन आने वाले हैं, लेकिन तब मेरी बातें आपको समझ में नहीं आ रही थी। खामियाजा अब भुगतो। अब तो दैनिक भास्कर लिख रहा है और नेतन्याहू का बयान है, दैनिक भास्कर कोट कर रहा है कि ये जंग का सबसे बुरा दिन है, यानी उल्टी गिनती शुरू हो गई है, कयामत के दिन आ गए हैं। और आज की जो रात है, ये रात कहीं ऐसा ना हो यही रा, इसी रात में फुल एंड फाइनल हिसाब किताब हो जाए। नेतन्याहू ना तो इजराइल का रह जाएगा, ना ही फिलिस्तीन का गजा का रह पाएगा। और इसीलिए नेतन्याहू चाहता है कि युद्ध विराम पर बातचीत कर ली जाए, और अगर बातचीत बन जाती है तो नेतन्याहू को कहीं ना कहीं राहत मिल जाएगी। लेकिन मैं बता देना चाहता हूं दर्शकों, आप लोग कान खोल कर सुनिए और अपनी आंखों को भी खोल लीजिए और इस चेहरे को पहचान लीजिए। अगर युद्ध विराम पर सहमत बन जाती है, नेतन्याहू की गद्दी चली जाएगी, क्योंकि नेतन्याहू इसीलिए युद्ध करवा रहा है। नेतन्याहू को पता है जब तक युद्ध चलता रहेगा तब तक नेतन्याहू इजराइल का प्रधानमंत्री रहेगा, और अगर युद्ध खत्म हो जाता है या युद्ध समाप्त हो जाता है, नेतन्याहू की गद्दी चली जाएगी। नेतन्याहू अपनी गद्दी बचाने के लिए बेगुनाह मासूम जो इनोसेंट हैं उन सैनिकों को मौत के मुंह में धकेलने का काम कर रहा है। और काल के गाल में फिलिस्तीनियों को तो नेतन्याहू ने पहले ही धकेल दिया था, लेकिन मैं नहीं मानता कि फिलिस्तीनियों को मारा गया है। मैं मानता हूं, मेरी निजी राय है कि फिलिस्तीनी जो हैं ये लोग आज़ादी की लड़ाई लड़ते लड़ते अपने जान को इन लोगों ने कुर्बान कर दिया आज़ादी के लिए। नेतन्याहू गीदड़ धमकी दे रहा है, लेकिन जिस तरीके से यमन, हूथी, इसके अलावा हिजबुल्लाह, हमास, ये लोग मजबूत हो रहे हैं, उससे यही लग रहा है कि अब इसराइल की खैर नहीं है और नेतन्याहू की भी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। और खबर तो यहाँ तक है कि जो टैंक थे इजराइल के पास, उन टैंकों में तेल नहीं बचा है, टायर पंक्चर हो गया, जो तमाम गाड़ियां थी। हालांकि जो टैंक होता है उसमें कोई रबड़ नुमा, जो रबड़ का जो टायर उसमें नहीं लगा लगा होता है और इसलिए टैंक को पंचर नहीं किया जा सकता। लेकिन जो तमाम गाड़ियां हैं, जिस गाड़ी से नेतन्याहू चलता था वो गाड़ी पंचर हो चुकी है। नेतन्याहू का दिमाग खराब हो गया है और नेतन्याहू की दादागिरी अब निकल रही है। इसीलिए नेतन्याहू चीख रहा है, चिल्ला रहा है और कह रहा है युद्ध विराम पर बातचीत कर लो। लेकिन जैसे ही दो महीने के लिए युद्ध विराम पर सहमत बन जाती है तो हम आपको आगे वीडियो बना करके जरूर बताने का काम करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोग बताइए नेतन्याहू का क्या होने वाला है। और मैं आपको बता दूं, भारत का इकलौता ऐसा national dastak चैनल है जो हर रोज दोनों टाइम आपको इजराइल में चल क्या रहा, गजा में चल क्या रहा है, उससे आपको अपडेट कर रहा है। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।